हालो फ्रेंट्स वेलकम अगें वर्ट्बेस ट्रेटोरियल फॉर दा बिगनर सीरीज मैं सहीध रमीज आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा हाव टू एड थम्निल तू यूर पोस्ट पोस्ट के अंदर थम्निल जो होता है वो एक इमेज होता है जो एक अट्रेक्शन पैदा करता है आपकी वेबसाइट के अंदर जो ही पोस्ट होते उसके लिए तो इसका हम डेफिनेशन देख लेते हैं और इसके साथ साथ में पोस्ट को थम्निल इमेज कैसे इंसर्ट करते है उसका size क्या रहना चाहिए और किस तरह से image insert करते हैं, image insert तो हमने last video में हमारे देखा भी था कि how to insert image in wordpress post तो friends इसका examples है, definitions है, thumbnail images help make your blog post look more attractive and increase the overall look of your blog This video show you how to add thumbnail to your blog post So friends, video अच्छा लगए तो उसको like and share करने ना भूले चलते हैं हमारे wordpress dashboard की और So friends, यह wordpress का dashboard है, यहाँ पर हम वापस से आएंगे हमारे post की और Post में all post पर आपको click करना है, all post में जाने के बाद particular जो post हमने add किया था जिसमें हमने काफी सारा content डाला था, उस post को हम again edit करींगे So friends, आप देख रहे हैं हमारा post आ चुका है, उसकी नीचे आप देखेंगे right side में पर जो property आते है future image तो यह future image होता है, इसका particular size रहता है, यह size जो है every theme में different size रहता है मैं यहाँ पर आपको एक tips देना जाओंगा कि जब भी आप पूरे work site के उपर images पर work करें तो उसकी size पर पूरा ध्यान देना, उसका height और उसका width, यानि कितना है, उसका length कितना है, ऐसा मत करना कि but images आपका बहुत छोटा हो और आप वहाँ पर add कर दें या images बहुत ज़्यादा बढ़ा हो, तो images जो है maximum, medium size का आप रखिए और इसके साथ-साथ में यह आपको option देता है, कि image को customize कैसे करें, so wordpress के अंदर inbuilt future है, बट कुछ themes जो है, उसको support करते हैं, कुछ themes में नहीं होता, so maximum है, वो 90% होता है, 10% cases में नहीं होता, so यहाँ पर आपको करना होगा set future image पे click, यहाँ पर आप set future image पे click करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर एक new pop-up window open हो जाता है, यहाँ पर आपको image upload किया होगा, वो आपको media library में दिखेगा, so यहाँ पर हम select file करते हैं, अभी आपका image किस location में है, आपकी computer के अंदर, वो आपको यहाँ पर देखना रहेगा, और यहाँ से आपको image को select करना रहेगा, जिससे यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैंने एक image download किया था, last video में भी आपको यह image दिखाया था, और इस image को मैंने upload कर दिया, so जैसे ही आप यहाँ पर image upload करेंगे, तो आपको यहाँ पर यह image preview भी हो जाएगा, उसका size भी यहाँ पर दिखा रहा है, size दिखाने के साथ साथ में उसका title आप दे सकते हैं, alt attribute दे सकते हैं, alt बहुत important होता है, so इसको पर presently आप इधर title नहीं दे रहा है, and set future image button पर click करेंगे, so आप देख रहे होगे, यहाँ पर यह image appear हो गया है, इसको अभी हम save कर देते हैं, भी अपडेट कर देते हैं, अपडेट पर click करने के बाद इस post को हम particular post को view करेंगे, यहाँ से हम right click करते हैं, post view होगे new tab, so यहाँ प post के उपर जो हमारा image आ रहा है, यह thumbnail image से आ रहा है, and अभी इसके बाद हमारा नीचे का पूरा post start हो जाता है, तो यह हमारा post thumbnail है, अगर आप laptop category पर उपर जो category आ रहा है, वो हमारा laptop है, यहाँ पर देखेंगे, तो जो हमारा post देखता है, वो इस तरह से देखता है, अभी हम comments जाते हैं फिर हमारे home page पर और home page पर जाने के बाद यहां पर देखेंगे कि हमारा post किस तरह से देख रहा है यहां पर जो हमारा last post है यहां पर यह content डाला है तो अभी हमारा website का look and feel है वो काफी अच्छा देख रहा है यहां पर यह short content display कराना चाहिए और उसकी बाद option देना चाहिए read more का इसी वीडियो में हम देखते हैं कि किस तरह से हम उसको short content कर सकते हैं तो आपको प्रेंट चानर रहेगा left side के menu में appearance के आसपास आपको दिखा ही देखा कि customize का option so customize पर हम click करेंगे customize पर click करने के बाद आपको यहां पर देखाएगा theme options so theme option पर आप click करिए यहां पर देखिए आप theme option पर click करेंगे यहां पर आपको बहुत सारे options है last option आपको दिखा रहा है on archive page post show full text full text जो है हमारा select है इसको हम summary पर कर देते in summary पर करने के बाद उपर publish button जो है उस publish button पर आप click कर दीजिए and again last option कि इस customization से हम बाहर निकल कर आ जाते है तो अभी हमारा जो page है home page जो है इसको हम refresh कर लेते refresh करने पर अभी हमारा last का जो post है देखिए यहां पर जो last का post है जो हमारा first paragraph है वो यहां पर read कर लिया और इसकी बाद यह dot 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 दे दिया है जिसका indications होता है कि इसको read more करना है अगर आप post पे click करेंगे particular post पे तब यह आपको पूरा post दिखाई देखा तो इसका benefit क्या है कि आपका जो blog post है उस पे आपका click through rate भी बढ़ता है click through rate क्या है यह आप जब SEO करेंगे तब हम उसको सिखेंगे So friends यह था हमारा end of the video कि किस तरह से image को thumbnail image हम wordpress के अंदर add करते हैं वीडियो अच्छा लगे तो उसको like and share करना ना भूलें मिलते हैं next video में thank you for watching our video have a nice day God bless you good bye